नमस्कार, आप देख रहे हैं RJ News और मैं हूं प्रतिमा। Raipur में एक महिला ने घर से टहलने निकले युवक को कार से कुचल दिया। युवक कॉलोनी के गेट के पास रखी कुर्सी पर थोड़ी देर के लिए बैठा था। इसी समय आ रही तेज रफ्तार कार महिला से संभल न सकी और ये हादसा हो गया। इस हादसे में युवक की मौत हो गई है। यह घटना शहर के कबीर नगर इलाके की है। छत्तीसगढ़ राज्य ग्रामीण बैंक में काम करने वाले मृणाल परघनिया रात के वक्त घर से बाहर टहलने निकले थे। थोड़ी देर बाद वह गेट के पास रखी कुर्सी पर बैठ गए। इतने में चित्रकूट परिसर में रहने वाली महिला वंदना उपवंशी अपनी कार लेकर कॉलोनी से बाहर निकली। सड़क के मोड़ पर वंदना ने तेज रफ्तार कार मृणाल पर चढ़ा दी। पास खड़े सिक्योरिटी गार्ड ने भागकर अपनी जान बचाई, मगर मृणाल को मौका नहीं मिला। कार बैंक कर्मी पर चढ़ गई, उसे कुचलते हुए आगे बढ़ गई। बुरी तरह से जख्मी मृणाल की मौके पर ही मौत हो गई। वो चार महीने पहले ही कांकेर से ट्रांसफ़र होकर Raipur आए थे। यहाँ अपने परिवार के साथ रहते थे। परिवार में उनकी पत्नी और दो छोटे बच्चे भी हैं। अब इस घटना के बाद महिला फरार बताई जा रही है। कबीर नगर थाने की पुलिस ने इस मामले में महिला के खिलाफ गैर इरादतन हत्या का केस दर्ज किया है। महिला की तलाश की जा रही है। पूरे हादसे का सीसीटीवी फुटेज सामने आया है। इसमें साफ दिख रहा है कि कैसे बेकाबू कार ने गेट के पास रखी कुर्सियों को टक्कर मारी। गार्ड ने कैसे अपनी जान बचाई।